समाजवादी पार्टी के नेता आजम खाका गड़ कहा जाने वाला रामपूर में लोग सभा उप्चुनो का परिणाम सामने आचुका है यहां विजेपी ने जीत का पर्चम लहरा दिया है रामपूर में सपा की ओर से आसिम राजा और विजेपी की ओर से घंस्याम लोधी चुनावी मैदान में उतरे थे यहां से बहुजन समाज पार्टी का कोई भी उमीदवार नहीं उतरा तो वहीं 2019 के लोगसभा चुनाव में इस सीट पर समाजवादी पार्टी का कबजा था हाला कि 2022 के विधान सभा चुनाव में अखलेश यादो और आजम खाके विधायक बनने के बाद उन्होंने लोगसभा की सद्दसिता से इस्तिफा दे दिया था विजेपी उमीदवार घंस्याम लोधी ने यहां 42,000 से भी अधिक मतों के अंतर से जीत हासिल की आपको बता दे कि रामपूर में सुरुाती रुजानों में भले ही सपा प्रत्यासी ने अपनी बढ़त बनाई हो लेकिन उसके बाद मदगर्णा के आगे बढ़ने के साथ ही परिणाम बदलते हुए भी नजर आए मदगर्णा खत्म होने के साथ आखिरकर विजेपी ने आजम खाके गड़ में भी जीत का परचम लहरा दिया आपको बता दे कि रामपूर्ण सीट से उपचुनाओ के लिए 23 जून को मददान हुआ था तो वहीं चुनाओ परिणाम सामने आने के साथ ही विजेपी को मिली जीत के बाद पार्टे के समर्थकों में उस्साह देखा जा रहा है विरे रुपोर्ट आई पियन